अज हमारे साथ जुड़ रहे हैं भगत राम जी जो की एक आम आदमी है हम इनसे जानेंगे इने कैसा लगा इंडिया का बज़िट दूनिया का सबसे अच् vac़ है यह लोग बहुत खोस हैं STEP 5 कव कॉपके sympathetic बात लगी कौण सी बजच में सबसेकि पाकिस्तानि वाट अच्च्छा जोनिया का सब ញच इत यूद अच्छा आइपड आपारात मात की जै प्र अगभा आपको अक्छा क्या लगा जिद में एक ची गुटना टेक देगा एक दम से ऐसा भारात महता की भारात महता की बद भ्गत राम जी बभजट तो निर्मला सीटा रमन् ने बनाया है लो 안रह एक रभणा Th Wij GB Sc जो आप नम बोल रहे थे गिनिर्मला सीटा ने भारमन वही तो है अमरी फिनान्स मिनिस्टर उन पूरा दुनिया को पता है मोधी जी करते हैं यहां पे लोगों के घर का बजट बिगड़ रहा है आप कहरें बहुत अच्छा बजट है घर का बजट बहुत बड़ा होता है हमको देश का बजट का इजट करना चाहिए अपने देश का इजट नहीं करेंगे तो पाकिस्तान के अपने देश का बजट का इजट करेंगे हमको अपने देश का बजट का इजट करना चाहिए सब को बारात माता की बारात माता की भागत राम जी पर आप इंडिया की बजट की बात कीजिए ना इस बजट से कितने लोगों को नौकरिया मिलेंगी पाकिस्तान में कितने को न नौकरी में एक थाल का पत्युक्स्टानि षब यहां कुछ कुना यंदिया का कंप्धर किजी एक दंसे पाकिसितान को कितो डेक्षिन पॉक्सटान से फिर पाकिस्टान से बहूत नॉयां बजट में और पिछली बार 100 क्या था उनका तो कुछ पाता ही नहीं है इस वुर च्पर्ची तो को नारंमल किटी नहीं है! स्मार्ट सिट्ट है स्मार्ट था थोड़ा तोड़ा इसलिए टैम ज्यादा लगता है स्मार्ट सीट्ट में सब पास समार्ट पहों उगे !!! के पास सब के पास समार्टफोन होंग他 वैसे ही पहले से हैं सब के पास तो वे और बिस्मार्ट हो जाएंगे सब मोढटीं जी कर देंगे सब और ज्यादा इसमार्ट ब dang Dollar बाकिस्तान से स्मार्टफों आई नहीं वितक पता यह देक इसमें सब देखे देखे परा बजट के बारे में तो कुछ बताई नहीं रहे हैं उसमें क्या क्या है। भगत सिंग जी आपको पता है कि मोदी जी एलाइसी बेच रहे हैं यह तो बहुत अच्छा बात है मोदी जी लेंगे हम पूरा सब देश को बोलना चाहते हैं देश का सब लोग से मोदी जी अगर अब हमने घार आएंगे खूद पालिसी बेचेंगे अपने हम सब को दिलाएं मतलब लाइसी कम पनी को बेच रहे हैं हां जी एक में लाली ता इसलिए अगर बढत है तो आपने रहां जी को जिनकी हालत अभी ठीक नहीं लग रही है पर हम इनके सद्बारा जोड़ने की कोशच करेंगे पर तब तक के लिए कैमरा परसन साचिन गोखले के साथ मैं रेपोर्टर श्रद्वा शर्मा देखते रहे है ये फेकिंग न्यूज